आज हम ये कॉटन फैब्रिक की Bag बनाएंगे। ऐसे हमने क्विल्ट किया है और ये कॉटन का फैब्रिक हमने ये Bag बनाने के लिए लिया है। ये दो पीसेस है साढ़े दस इंच बाय साढ़े दस इंच के दो पीसेस लिए। इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे यहाँ से। ऐसे फोल्ड करने के बाद हम यहाँ से दो इंच का मार्क करेंगे, दो इंच, और यहाँ से डेढ़ इंच, ऊपर से डेढ़ इंच लिया और यहाँ से दो इंच, देखिए ऐसे। और ये होने के बाद यहाँ हम राउंड शेप देंगे। यहाँ से डेढ़ इंच का मार्क किया और यहाँ से ऐसे ऐसे हम शेप देंगे यहाँ तक, जो दो इंच का मार्क है वहाँ तक हम ऐसा शेप देंगे। शेप देने के बाद हम यहाँ से ऐसे यहाँ से यहाँ तक हम कटिंग करते हैं। देखिए ऐसे हमने शेप दिया, ऐसा ही शेप हम इसके ऊपर देंगे। इसे फोल्ड करते हैं, ये इसके ऊपर ऐसे रखा और ऐसे कटिंग करेंगे। देखिए ऐसे हमने दोनों सेम साइज कटिंग किए दोनों पीसेस, तो ये पीस ऐसा बनेगा। इसके बाद ये हमने एक दूसरा कॉटन का ही फैब्रिक लिया है। इसके अंदर ऐसा कलर था तो हमने ये प्रिंटेड ही दूसरा कलर लिया। इसका हम बेल्ट बनाएंगे। बेल्ट के लिए 15 इंच या 16 इंच बाय 3 इंच का ये फैब्रिक हमने कटिंग किया है। दोनों बेल्ट हम साथ में बनाएंगे, बाद में कटिंग करेंगे। यहाँ इसके अंदर यहाँ हमने प्रेस करके रखा है। इसके अंदर आप छोटी सी पाइपिंग या बेल्ट इसके अंदर डाल सकते हैं या तो रबर शीट का छोटा छोटी सी स्ट्रिप। देखिए ये हमने 16 इंच के दो बेल्ट बनाए और बेल्ट बनाने के बाद ये दो पीसेस लिए। ऊपर से हमने 2.5 इंचेस का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ की। यहाँ सेंटर का मार्क है, सेंटर से दो इंच एक साइड में, दो इंच एक साइड में। ये अगर आप ऐसा शेप देंगे तो यहाँ डेढ़ इंच भी आप ले सकते हैं। तो ये मार्किंग के बाहर हम ये ऐसे ये लाइन से थोड़ा सा नीचे ये बेल्ट ऐसे जोड़ेंगे। मार्किंग के बाहर जोड़ सकते हैं या तो बीच में ऐसे।
यहाँ नीचे की साइड में हम सिलाई करेंगे। ये बेल्ट हमने दोनों जॉइन किए। बेल्ट जोड़ने के बाद ये दो स्ट्रिप लिए हैं, दो इंच बाय साढ़े दस इंच। सेंटर से फोल्ड किया, यहाँ से फोल्ड किया, यहाँ से फोल्ड किया, तो ये ऐसा ऐसे ये एक इंच की स्ट्रिप बनी है और ये हम यहाँ जोड़ेंगे। जो 2.5 इंचेस का मार्क किया था इसके ऊपर हम ऐसे रखेंगे यहाँ से और यहाँ से हम सिलाई करेंगे। ये दो हमने अस्तर के लिए पीसेस लिए हैं और ये ऐसा शेप दे सकते हैं, या तो ये मैंने इसे ऊपर की साइड में एक ऐसे लाइन में रखा और यहाँ से थ्री इंच का मार्क किया। यहाँ हम जिपर जोड़ेंगे, यहाँ से कट करते हैं। जिप की सीधी साइड यहाँ सिलाई होने के बाद सिलाई नीचे की साइड में करते हैं और यहाँ टॉप स्टिच, ये ऊपर का कट किया हुआ पीस ऐसे जोड़ेंगे और ये होने के बाद ऐसे ऊपर की साइड में और यहाँ टॉप स्टिच, ऐसे ये यहाँ जिपर जोड़ने के बाद यहाँ से रनर डाला और रनर डालने के बाद एक पीस ये दोनों अगर पॉकेट रहता था वो बैक साइड में होता था तो ये हम बैक साइड में जोड़ते थे, लेकिन यहाँ दोनों साइड सेम ही है, यहाँ आप विंडो पॉकेट भी बना सकते हैं। ये होने के बाद एक पीस हमने लिया और ये साढ़े दस इंचेस की जीपर ले, जिप की सीधी साइड फैब्रिक की सीधी साइड के ऊपर और इस ये जीपर का पार्ट हम इसके बैक साइड में रखेंगे। ये सीधी साइड है, यहाँ ऐसे यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ सिलाई होने के बाद ये अस्तर अंदर की साइड में करते हैं ऐसे, यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे और ये जो फैब्रिक है इसी के ऊपर हम इसे सिलाई करेंगे और एक्स्ट्रा अस्तर कट करते हैं। ऐसे हमने एक्स्ट्रा अस्तर कट किया, ये सुंदर सा पीस बना है। ये होने के बाद ये दूसरा अस्तर का पीस लिया, ये अस्तर की सीधी साइड हम ये जीपर के बैक साइड में ऐसे रखी और ये पीस ऊपर की साइड हम इसके ऊपर रखेंगे जिप के ऊपर, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। यहाँ सिलाई होने के बाद ये फैब्रिक और ये अस्तर ऐसे रखा और यहाँ से हम, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ऐसे हमने ये दोनों पीस बनाए हैं। ये बनाने के बाद हम यहाँ से रनर डालेंगे। अगर आप दो रनर डाल रहे हैं तो यहाँ से और यहाँ से एक एक रनर डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप एक रनर डाल रहे हैं तो ये बैक साइड है तो हम ये फ्रंट साइड है तो हम यहाँ से रनर डालेंगे। ये होने के बाद यहाँ हमने रनर डालने के बाद ऐसे फोल्ड किया और यहाँ से यहाँ तक कितना होता है ये हम देखेंगे। ऐसे यहाँ से ऐसे ऐसे यहाँ तक ये 23 इंचेस होता है, तो 23 इंचेस बाय 3 इंच का ये एक हमने क्विल्टेड पीस लिया। ये हम यहाँ जोड़ेंगे। देखिए यहाँ हमने दोनों साइड से सिलाई की। सिलाई के ऊपर हमने पाइपिंग की है। पाइपिंग का होने के बाद ये साइड हम यहाँ रखेंगे, यहाँ से यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे ही ये सिलाई ऐसे रखी और यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे यहाँ से टॉप स्टिच किया दोनों साइड में। ये होने के बाद ऐसे ये जो सिलाई है ऐसे रखी और यहाँ सेंटर का मार्क, यहाँ सेंटर का मार्क किया। ऐसा ही मार्क हमने यहाँ किया है। ये ऐसे फोल्ड किया, ऐसे रखा हाथ में, यहाँ से ऐसे, और यहाँ एक सेंटर का मार्क, ऐसे ही ऐसा ही मार्क हमने यहाँ किया है। और ये, ये मार्क हम यहाँ जोड़ेंगे। चाहे तो पिन से जोड़ सकते हैं या तो ऐसे ही सिलाई कर सकते हैं। ये दोनों साइड सिलाई होने के बाद हम ऐसे ही पाइपिंग करेंगे। ये हमने तैयार पाइपिंग ली है। यहाँ आप जो अस्तर के लिए कपड़ा यूज करेंगे उसकी पाइपिंग बनाकर भी आप जोड़ सकते हैं। देखिए दोनों साइड हमने जॉइन की और इसके ऊपर हमने पाइपिंग की। बहुत सुंदर सी ये अंदर की साइड से भी बैग बनी है। इसके बाद हम यहाँ से सीधी साइड करेंगे। तो पहले ये हमने अंदर से एक पॉकेट भी बनाया है। देखिए ऐसे ये सुंदर सी बैग बनी है, कहीं पर भी इसका शेप चेंज नहीं हुआ। और दोनों प्रिंटेड कलर हमने यूज किए हैं। यहाँ एक जिपर का पॉकेट है, ऐसे हाथ में लेके जाने के लिए बहुत सुंदर सी ये बैग बनी है।